दोस्तो टाइटानिक जहाज को डूबे हुए आज से करीब 111 साल हो चुके हैं पर फिर भी आज तक इस जहाज को समुद्र से बाहर निकाला नहीं गया लेकिन आखिर ऐसा क्यों इसे आखिर बाहर क्यों नहीं निकाला गया दोस्तो टाइटानिक जहाज अपनी पहली आत्रा 19 1212 में कर रहा था जो कि इंग्लेंड से नियू यूर्क जा रहा था नियू यूर्क जाते वाक्त वो समुद्र में वो एक बड़े से बर्फ के चटान से टकरा गया जिसके बाद वो पानी में डूब जाता है और इस घर्टमे के 70 साल बाद 1985 में इस जहाज का पानी के नीचे प अपनी आप ही पूरा नेच्ट हो जाएगा और नेच्ट होकर पूरी तरह खतम हो जाएगा बाकि ऐसी और वीडियो देखने तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले